Welcome to the Learning World series Prelims Boost Up. Let's go through the first article of the day. तो ये जो आर्टिकल है ये है फॉर्मर गवर्नर उर्जित आर पटेल के लिए। क्या किया है इन्होंने? इन्होंने ए आई आई बी मतलब कि एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक को ज्वाइन कर लिया है। वहाँ पे एज अ वाइस प्रेसिडेंट इन्होंने उसे ज्वाइन किया है। So it goes very important कि ए आई ए आई आई बी से रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं। So let's discuss A I I B. So the very first thing, अगर हम सबसे पहले बात इंडिया की करें तो इंडिया ए आई आई बी का सेकेंड लार्जेस्ट शेयर होल्डर है आफ्टर चाइना। और क्या इसके बारे में इम्पोर्टेंट है, इसका हेडक्वार्टर जो है वो बीजिंग में है और ये 2016 से ऑपरेशन में है। एक्स्ट्रा क्या है, it is very beneficial for India. What it is very beneficial for India. How? India में जो प्रोजेक्ट्स हैं जैसे Bangalore metro roll metro rail project, Gujarat roll rates project, phase three of the Mumbai urban transport urban transport project, ये जितने भी प्रोजेक्ट हैं ना, चाहे वो बैंगलोर बैंगलोर का हो या फिर गुजरात का हो या फिर phase three of Mumbai urban roll urban transport project हो, ये सारे प्रोजेक्ट जो हैं ये फंडेड हैं कहीं ना कहीं ए आई बी ए आई आई बी से। वहाँ पे हेल्प की है ए आई आई बी ने। So it's a very beneficial, it's very beneficial for India. Main share holder जो है लार्जेस्ट वो चाइना है ट्वेंटी सिक्स के साथ, ट्वेंटी सिक्स परसेंट से ज़्यादा उसका शेयर होल्डिंग है वहाँ पे, और इंडिया की सेवन परसेंट से ज़्यादा शेयर होल्डिंग है। थर्ड पे आता है रशिया एंड then Germany आता है। इम्पॉर्टेंट है कि ये अभी as a vice president Urjit R Patel ने इसे ज्वाइन किया है, तो it's important. Let's go to the next article. So जो ये आर्टिकल है बात करता है द नेग्लेक्टेड क्राइसिस के बारे में। यहाँ पे ट्यूबरकुलोसिस के बारे में बात की गई है। सो इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि ये साइंस एंड टेक से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, जो साइंस एंड टेक से नहीं बट बायोलॉजी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, जो कि वेरी मच इम्पोर्टेंस से लगता है कि हमारे prelims में पूछा जा सकता है। सो ट्यूबरकुलोसिस के लिए आइए कुछ बातें जानते हैं। सो, जो ये ट्यूबरकुलोसिस है ये एक बैक्टीरिया की वजह से होता है और उस बैक्टीरिया का नाम बहुत इंपॉर्टेंट माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस होता है, जो कि माइकोबैक्टीरिया सिर्फ फैमिली का होता है। और इसके लिए सिर्फ एक ही वैक्सीन है अभी, और उस वैक्सीन का नाम है बी सी जी। बहुत ही ज़्यादा नाम सुना होगा आपने बी सी जी का। तो बी सी जी जो है वो ट्यूबरकुलोसिस की वैक्सीन है हमारी जो मार्केट में है। So it is very important. आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि बी सी जी का फुल फॉर्म क्या होता है। It's it can be a important statement.
बीसीजी की खासियत क्या है कि ये डिपेंड करता है कि कौन से ज्योग्राफिकल लोकेशन पे है, तो उसके हिसाब से इसका असर होता है, गुड और बैड, अच्छा होगा या फिर नहीं होगा इसका असर। सो, अगर इक्वेटोरियल कोई कंट्री है तो वहाँ पे बिल्कुल नील असर देखा जाता है, बीसीजी का कोई भी इम्पैक्ट नहीं होता। But as we move to pole, pole की तरफ जैसे ही हम बढ़ते हैं तो ठंडे एरिया जो होते हैं वहाँ पे बीसीजी का जो इफ़ेक्ट होता है वो ज़्यादा देखने को मिलता है। It is a good vaccine there, efficiency ज़्यादा हो जाती है। सो दिस इज़ इट. इसके अलावा क्या है, ट्यूबरकुलोसिस को एंड करने के लिए भारत ने अपनी स्कीम्स रखी हैं। 2025 तक इंडिया का टारगेट है कि ट्यूबरकुलोसिस को ख़त्म कर देना है। वर्ल्ड टारगेट क्या है? वर्ल्ड टारगेट 2030 है। तो it is good for Indian thinking कि उन्होंने 2025 तक का सोचा है और उसके लिए बजट एलोकेशन भी अच्छा खासा है हमारे पास। Let's move to the next article. ये आर्टिकल बात करता है आदि शंकराचार्य के बारे में। आदि शंकराचार्य का जो बर्थ प्लेस है likely to be a national monument, उसे एक नेशनल मॉन्यूमेंट बनाया जाने वाला है। So it is very important to know about Adi Shankaracharya from art and culture perspective. So Adi Shankaracharya कौन थे, क्या थे? उन्होंने फोर मठ बनाए थे। क्या? फोर मठ का निर्माण किया था और वो चारों ही डिफरेंट डिफरेंट कॉर्नर्स में इंडिया के, जैसे कि श्रृंगेरी में किया साउथ इंडिया, पुरी में किया ईस्ट इंडिया में, देन वेस्ट इंडिया में भी किया उसका उन्होंने, द्वारका में एंड बद्रीनाथ नॉर्थ इंडिया में। So at all four corners उन्होंने मठ का निर्माण किया था। वो किसके डिवोटी थे? वेरी इंपॉर्टेंट, वो डिवोटी थे लॉर्ड शिवा के। और doctrine of Advaita and commentaries जो हैं उन्होंने राइट लिखी वहाँ पे, उपनिषद्स, ब्रह्म सूत्रास, भगवत गीता, और कौन सी लैंग्वेज में? संस्कृत लैंग्वेज में। So it is very very important. ये इम्पोर्टेंट बहुत ज़्यादा है कि उन्होंने कहाँ कहाँ पे अपने मठ बनाए, Sringeri, Puri, Dwarka and Badrinath, all four corners में। So let's move to the next article of the day. This article talks about INS Vikrant. So let's have some facts of INS Vikrant. जो नाम दिया गया है आईएनएस विक्रांत का, वो दिया गया है एक डिकमीशन मेडन, जो पहला कैरियर था हमारे नेवी का जो डिकमीशन किया गया था, उसके नाम पे विक्रांत का नाम दिया गया था। अभी ये न्यू आईएनएस विक्रांत आने वाला है, तो ये क्या होगा, ये फोर्थ हमारा होगा, fourth aircraft carrier for Indian. इसका मोटो है समयुद्धि स्पर्धा, जो कि ऋग्वेद से लिख, लिख लिया गया है। और उसका मतलब क्या है, कि I defeat those who fight against me, मैं उनको डिफीट करूंगा जो मुझे डिफीट करेंगे। So this is it. India के चार अभी तक हो चुके हैं एयरक्राफ्ट कैरियर। फर्स्ट था I N, अभी एक ही ऑपरेशन में है, वो है I N S Vikramaditya. So only I N S Vikramaditya है और न्यू I N S Vikrant जो कि 2022 के एंड तक आ जाना चाहिए इंडियन नेवी में, तो टू हो जाएंगे। और ओल्ड I N S Vikrant जो था वो फर्स्ट था इंडिया में, और I N S Viraat, I N S Viraat first था जो कि ब्रिटिशर्स से इंडियन, ब्रिटिश इंडियन नेवी से इंडियन नेवी ने लिया था। So thank you for watching my video. Like, share and subscribe in the case you like it. Thank you.